नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं A B V entertainment. दोस्तों, yeh rishta kya kehlata hai में चौथी पीढ़ी की कहानी शुरू हो गई है। अभिमन्यु और अभीर के जाने के बाद अक्षरा मसूरी में जाकर बस चुकी है। अक्षरा मसूरी की बहुत बड़ी वकील है, वहीं अभीरा भी लॉ की फाइनल ईयर स्टूडेंट है। दोनों साथ में एक रिसोर्ट भी चलाते हैं। उदयपुर में अब बिरला या फिर गोयंका नहीं बल्कि पोद्दार परिवार का बोलबाला है। पोद्दार परिवार का बड़ा बेटा अरमान पोद्दार उदयपुर का बहुत बड़ा वकील है। वह अपनी दादी सा पर जान छिड़कता है। हर केस के बाद अरमान पोद्दार की दादी सा आशीर्वाद के तौर पर उसे चॉकलेट देती है। दादी सा से सबसे ज्यादा प्यार करता है अरमान। अरमान इस दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार अपनी दादी सा से करता है। अरमान जिस दिन केस जीतता है उस दिन खाना नहीं खाता है, वह उस दिन सिर्फ अपनी दादी सा की दी हुई चॉकलेट खाता है। दादी सा अरमान पर सबसे ज़्यादा गर्व करती है। वह चाहती है कि उसका छोटा पोता रोहित भी बड़े पोते अरमान की तरह ही वकील बने। वही अरमान चाहता है कि उसका छोटा भाई रोहित अपना बचपन पूरी तरह से जी ले। कुछ ऐसा है पोद्दार परिवार। पोद्दार परिवार का लॉ फॉर्म है। जब से अरमान के दादा सा ने इस दुनिया को अलविदा कहा है, तब से अरमान के फूफा सा ने इस लॉ फर्म को संभाला है। अरमान के पिता कुछ भी नहीं करते हैं, वह बस एक कमरे में बैठकर गजल सुनते हैं। अरमान की माँ विद्या दादी सा की सबसे फेवरेट है। अरमान के चाचा सा भी एक वकील हैं, वही चाची सा मनीषा कामचोर है। अरमान की बुआ नंदिनी उसके साथ ही उदयपुर में रहती है। अब ऐसी होगी अरमान अभीरा की पहली मुलाकात। दादी सा का जन्मदिन आने वाला है, ऐसे में दादी सा अपने पूरे परिवार के साथ मसूरी जाने वाली है। अरमान ने दादी सा के जन्मदिन के लिए वही रिसोर्ट बुक किया जिसे अभीरा और अक्षरा मिलकर चलाते हैं। अरमान पोद्दार अपने परिवार के साथ मसूरी जाने का प्लान बनाएगा। वह हनी फ्लावर फॉरेस्ट रिसोर्ट की बुकिंग करने के लिए गूगल पर सर्च करेगा। रिव्यू चेक करने के बाद वह रिसोर्ट के दिए गए नंबर पर कॉल करेगा। अभीरा फोन उठाएगी। अभीरा को लगेगा कि कोई रोड साइड मजनू उसे परेशान कर रहा है। वह फोन पर अरमान की पूरी क्लास लगा देगी। लेकिन जब अभीरा को समझ में आएगा कि अरमान ने फोन रिसोर्ट बुकिंग के लिए किया है, तब वह अरमान से माफी मांगने लगेगी। अरमान पिघल जाएगा और रिसोर्ट बुक करा लेगा। बड़े पापा से ऐसी होगी अभीरा की मुलाकात। अगले दिन अभीरा की मुलाकात मनीष गोयंका से होगी। मनीष गोयंका जो अक्षरा के बड़े पापा हैं, परेशान बैठी अभीरा के पास आएंगे और कहेंगे, मेरी माँ बिल्कुल ऐसे ही चूल्हे पर रोटी पकाया करती थी जब हम छोटे हुआ करते थे। अभीरा बड़े पापा को देखकर खुश हो जाएगी। वह कहेगी, आप कौन? इसके जवाब में बड़े पापा कहेंगे, परनाना। बड़े पापा अभीरा से खूब सारी बातें करेंगे। बड़े पापा बताएंगे कि वह रूही के परनाना हैं और रूही के साथ छुट्टियां मनाने मसूरी आए हैं। रूही का हाथ थामेगा अरमान। इधर अभीरा की मुलाकात बड़े पापा से होगी, उधर रूही और अरमान के बीच रोमांस की शुरुआत होगी। रूही खाई में गिरने वाली होगी, तभी अरमान उसका हाथ पकड़ लेता है। रूही डर जाएगी। वह कहेगी, प्लीज मेरा हाथ नहीं छोड़ना। अरमान रूही की खूबसूरती पर डूब जाएगा और वह कहेगा, मुझ पर विश्वास रखो, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारा हाथ नहीं छोड़ूंगा। तो ये थी yeh rishta kya kehlata hai कि चौथी पीढ़ी की अब तक की कहानी। आगे के अपडेट के लिए देखते रहिए A B V entertainment. नमस्कार।